Hello everyone, welcome back to my YouTube channel again. आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। I hope you guys are doing absolutely fine. और गाइस आज हम बात करने जा रहे हैं शेयर मार्केट के एक ऐसे जेम के बारे में जो लॉन्ग टर्म में एक बहुत ही अच्छा प्रॉफिट हमें दे सकता है। हाल ही में अभी इसने अपना स्प्लिट किया है, जिससे इसकी फेस वैल्यू जो है वो 10 से कम होके 2 हो गई है। जी हाँ गाइस, हम बात कर रहे हैं IRCTC के शेयर के बारे में, जिसने का लेटेस्ट स्प्लिट हुआ है और जिसकी वजह से जो इसका प्राइस है 4000 से कम होके 850 के आसपास हो गया है। ये शेयर अभी भी अगर मैं बात करूं मार्केट में तो एक बहुत ही अच्छा शेयर है। अगर मैं लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से इसकी बात करूं, 2030 तक अगर हम ये शेयर लेते हैं और लेके अपने पास रखते हैं, going to going through different markets and all these kind of things की मार्केट कैसे परफॉर्म करती है एंड ऑल, तो मुझे लगता है कि ये share in the end in a long term future हमें एक बहुत अच्छी खासी रिटर्न्स जो है वो प्रोवाइड कर सकता है। सबसे पहले हम इसके मार्केट कैप की बात कर ले तो हमें पता है IRCTC जो कि इंडियन रेलवेज़ एक बहुत ही अच्छी मार्केट कैप है, लार्ज कैप का शेयर है, 68,436 करोड़ की इसकी मार्केट कैप है। इस वक्त इसकी बुक वैल्यू भी अराउंड 20.4 रुपीज़ के करीब चल रही है। ऑल्दो यही इसका सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है, बट इसमें इतने सारे पॉजिटिव्स हैं कि इसके जो कुछ नेगेटिव पॉइंट्स हैं वो इसको ओवरकम कर जाती है। जो स्टॉक का पीई रेशियो है वो 161 के करीब है और रेट ऑफ आरओई है जो इसका रिटर्न ऑन इक्विटी वो 11.6% का है। अगर मैं बात कर लूँ थोड़ा सा नीचे आके इसकी मूवमेंट के बारे में, तो हम ये देख सकते हैं कि जब से ये लॉन्च हुआ है तब से बस ये हाई ही जा रहा है। यहाँ पे जो हम डिप देख रहे हैं वो ये डिप इस वजह से है क्योंकि पीछे जो मार्केट में न्यूज़ आई थी इसके स्प्लिट होने के बाद कि जो गवर्नमेंट है वो इसके टिकटिंग सिस्टम में 50% खुद स्टेक लेगी और 50% ही IRCTC को मिलेगा, उसके बाद से ये डिप आई है बेसिकली। बट अगर हम ओवरऑल की बात करें तो इसने स्टार्टिंग से लेकर जब जब भी ये लॉन्च हुआ था, ये कुछ 2 नवंबर 2020 को लॉन्च हुआ था 260 रुपये के करीब, तब से लेकर अब तक बहुत ही अच्छा खासा रिटर्न दिया है। अगर मैं यहाँ पे थोड़ा सा इसकी सेल्स मार्जिन की बात कर लूँ तो आप देख सकते हैं क्या ब्रिलियंट नंबर है इनके।
तो अगर हम इसमें इसके लास्ट पाँच इयर्स के नंबर देखें तो हम देख सकते हैं कि जनवरी में 435.01 की सेल्स हुई थी और जो कि बड़ी ही है। 18 के बाद 19 में 97, 19 के सेकंड क्वार्टर में अच्छी खासी सेल हुई है। और उसके बाद हम देख सकते हैं कि 20 जो था वो ऑल्दो वीक था, क्योंकि हम सभी जानते हैं 2020 में कोरोना की वजह से रेलवेज़ का काम बिल्कुल नहीं था, तो उस वजह से हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बट अब हम देख रहे हैं कि दोबारा से ये ट्रैक पे आ रहा है और हमें पुराने नंबर्स जो हैं, जो प्री कोविड नंबर्स हैं, प्री कोविड सेल नंबर हैं, वो हमें दोबारा से देखने को मिल रहे हैं। तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि ये जल्दी ही अपना जो ऑल टाइम हाई था इसका 31 दिसंबर 19 को 715.98 की सेल्स को दोबारा से ओवरकम करेगा। इसके साथ अगर मैं बात कर लूँ पीई रेशो की, तो जैसे कि मैं पहले भी बता चुका हूँ, तो इस वक्त इसका पीई रेशो अभी चल रहा है 274.3 के करीब, जो कि होल तो थोड़ा बहुत ज़्यादा है। बट अगर मैं बात करूँ इस शेयर के बारे में स्पेसिफिकली, तो अगर मैं लॉन्ग टर्म के लिए पर्सपेक्टिव से ले रहा हूँ तो मुझे नहीं लगता इसमें इतना कोई फ़र्क पड़ेगा। नीचे आते हैं, थोड़ा सा इसका प्रोज और कॉन्स की बात और करते हैं। तो आ, सबसे पहले कंपनी जो है ऑलमोस्ट डेट फ्री है, जो कि इसका सबसे बड़ा प्रो है। और उसके साथ कंपनी इस एक्सपेक्ट कर रही है कि वो नेक्स्ट क्वार्टर्स गुड देगी। जैसे कि मैंने ऑलरेडी बता दिया कि हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि जो कंपनी है, जो प्री कोविड सेल्स थी इनकी, वो दोबारा से प्रोवाइड कर सकती हैं। Company has a good return on equity, ये भी हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तीन साल का लास्ट जो इक्विटी है उन्होंने 26.75% दिया है। और उसके साथ company has been maintaining a healthy dividend pay out. Guys, कोई भी कंपनी जो हेल्दी डिविडेंड दे रही है वो लॉन्ग टर्म में हमेशा अच्छा ही करेगी, इस बात पे बहुत ज़्यादा स्कोप हो जाता है। अगर मैं कुछ कॉन्स की बात कर लूँ तो ये कॉन हम डिस्कस कर चुके हैं कि stock is trading at 41.96 times its book value. तो स्टॉक जो है वो बहुत ज़्यादा हाई है अपनी बुक वैल्यू के अकॉर्डिंग। हम मैंने अभी यहाँ पे आप लोगों को दिखाया था कि इसकी जो बुक वैल्यू है 20 के करीब है, जबकि इसका करंट प्राइस है वो 855 के करीब है, तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस आ जाता है। सेकंड थिंग जो इसके फेवर में नहीं जाती वो है the company has delivered a poor sale growth of minus ten point five four percent over last five years. तो ये गाइज अगेन इस वजह से है, कोविड की वजह से, जो कोविड हुआ था उस वजह से ट्रेन्स बिल्कुल नहीं चली और उसमें जो है काफ़ी ज़्यादा जो है डाउनफॉल देखने को मिला है सेल्स में। बट मैं इसको एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि गोइंग फ्यूचर लॉन्ग टर्म में इस चीज़ को ये हम निगलेक्ट कर सकते हैं। अगर मैं अगली बात करूँ कॉन्स में तो वो है company has higher debtors of 251.73 days. Again guys इसका बहुत ज़्यादा कोज कोविड पे ही जाता है, तो फ्यूचर में हम सोचते हैं कि आगे जाके इसका और भी बेटर हो सकता है। पीयर कंपैरिजन में बात करूं तो इसका पीयर कंपैरिजन कोई नहीं है, मोनोपोली है IRCTC की, तो इसलिए मैं सोच रहा हूं कि ये बहुत ही एक अच्छा शेयर होगा। तो अगर गाइस अगेन गाइस मैं अगर अगेन इस बात पे एम्फेसाइज करना चाहता हूं कि ये कोई भी प्रमोशन वीडियो वगैरह नहीं है, ये एक जस्ट इंफॉर्मेशनल वीडियो है। यहाँ से वीडियो देखने के बाद आप अपनी खुद से रिसर्च कीजिए और उसके बाद अगर आपको कुछ अच्छा लगता है सिर्फ तभी परचेज़ कीजिए, उसके बिना परचेज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है गाइस, क्योंकि ये आपकी हार्ड अर्न मनी है। You should be the one who think कि उस हार्ड अर्न मनी को कहाँ इन्वेस्ट करना है और कहाँ इन्वेस्ट नहीं करना। थोड़ा सा नीचे आते हैं क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में, तो थोड़ा बहुत इनके बारे में बात करते हैं। जैसे कि सेल्स के बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। दिसंबर 2019 में सबसे ज़्यादा हाई थी इसकी, इसकी सेल्स, और बट जो अभी है ये दोबारा से प्री कोविड लेवल को अचीव कर रहा है। ऑल्दो मार्च 2021 के बाद जून 2021 में हमें नंबर थोड़े गिरते हुए लगे थे, बट सितंबर 2021 के जब नंबर आए हैं तो उन्होंने काफ़ी ज़्यादा आउट परफॉर्म कर दिया है। अगर मैं एक्सपेंस की बात करूं तो एक्सपेंस भी ऑलमोस्ट सेम ही रहा है, बट ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है वो बढ़ गया है। जो जून का एक्सपेंस था वो 132 के करीब था, जबकि सितंबर का 193 के है। बट सितंबर में जो सेल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा हुई हैं, इसलिए ऑपरेटिंग परफॉर्मेंस काफ़ी, प्रॉफिट जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो गया है। अगेन गाइज, अगर आप इसको शॉर्ट टर्म के लिए सोच रहे हो तो बहुत ही मुश्किल हो जाता है शेयर मार्केट में शॉर्ट टर्म में ज़्यादा प्रडिक्ट पर कर पाना कि कौन सा शेयर बहुत अच्छा है और कौन सा शेयर ठीक ठाक है। बट अगर लॉन्ग टर्म के लिए सोच रहे हो तो definitely guys this is a share I want कि आप एक बार देखो, इस पर थोड़ी सी रिसर्च करो और उसके बाद अगर आपको अच्छा लगता है तो आप इसमें थोड़ा बहुत अपना निवेश कर सकते हैं। अगेन गाइस थोड़ा सा नीचे आते हैं। जी हाँ, तो प्रॉफिट बिफोर टैक्सेस और नेट प्रॉफिट वगैरह आप यहाँ से देख सकते हैं। तो ये नंबर मुझे काफ़ी ज़्यादा प्रॉमिसिंग लग रहे हैं लास्ट क्वार्टर से और इवन लास्ट ईयर से तो बहुत ज़्यादा प्रॉमिसिंग लग रहे हैं। तो इस वजह से मैं कह सकता हूँ कि काफ़ी अच्छा हमें इसमें ऑप्शन देखने को मिल सकता है। अगर मैं प्रॉफिट लॉस की बात करता हूँ तो कंपाउंड सेल ग्रोथ जैसे कि हमें पता है पाँच साल में माइनस ग्यारह परसेंट, तीन में माइनस उन्नीस, T T M minus twenty percent. Compound profit growth जो है वो भी इतनी कुछ अच्छी खासी नहीं रही, बट टी टी एम है वो ऑलमोस्ट थर्टी थ्री परसेंट के करीब है। डिविडेंड पे आउट ऑल दो इसका बहुत अच्छा है, अभी तक हमने हर बार देखा है कि अगर मैं बात करूं 2015 से तो 20 परसेंट से लेके 2000 मार्च 2021 तक इसने हमें 42 परसेंट का डिविडेंड दिया है। तो सितंबर में भी हम एक अच्छा डिविडेंड देख सकते हैं इससे। तो ये थी guys all the details about this. तो हम होप करते हैं कि मार्च 2022 में एक अच्छा डिविडेंड हमें फिर से दे, क्योंकि अगर मैं लास्ट कुछ ईयर्स की बात करूं तो काफ़ी अच्छा डिविडेंड दिया है। सिर्फ एक 2018 में इसने सिर्फ 21 परसेंट डिविडेंड दिया था, वो भी काफ़ी अच्छा हो जाता है। मार्च में जैसे कि हम सभी जानते हैं 2019 जो था वो बेस्ट ईयर था IRCTC के लिए अब तक, तो उसमें उसने 98 परसेंट का डिविडेंड दिया था। तो हम उम्मीद करते हैं कि आफ्टर द सिचुएशन कोविड की जो अब काफ़ी हद तक ठीक हो चुकी है कि ये हमें एक अच्छा डिविडेंड प्रोवाइड कर सकता है। अगेन गाइज, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको लाइक कीजिएगा। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कीजिए और इसको शेयर कीजिए और लोगों के साथ। और अगर आप कोई स्पेसिफिक शेयर या किसी क्रिप्टो करेंसी के बारे में जानना चाहते हैं तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, तो मैं उस पर रिसर्च करके वीडियो बना दूंगा। तो इसी के साथ गाइज मैं ये वीडियो एंड कर रहा हूँ। धन्यवाद।